पूरे प्रदेश में सरपंचों ने प्रदेश सरकार की ई टेंडरिंग प्रणाली के खिलाफ लगातार विरोध किया जा रहा है, जिसके चलते मंगलवार को सरपंचों ने बीडीपीओ कार्यालय के गेट पर ताला जड़ दिया और ई टेंडरिंग के विरोध में जोरदार प्रदर्शन किया। सरपंचों का नेतृत्व करते हुए सरपंच एसोसिएशन के ब्लॉक प्रधान दुनी चंद और उप प्रधान संदीप चहल ने कहा कि जब तक सरकार ग्राम पंचायतों पर थोपे गए तुगलकी फरमान को रद्द नहीं करती, तब तक बीडीपीओ ब्लॉक पर जड़ा ताला नहीं खुलेगा। दुनी चंद ने कहा कि अगर हरियाणा के सरपंच एक महीने तक पंचायत के काम बंद कर देंगे तो सरकार को झुकना पड़ेगा। उन्होंने कहा कि आने वाले 2024 वर्ष में लोकसभा व विधानसभा के चुनाव होने हैं और ऐसे में प्रदेश सरकार को गाँव की सरकार के पास आना पड़ेगा। उन्होंने कहा कि टोहाना बैठक में सरपंचों ने संयुक्त रूप से तीन बड़े फैसले लिए, जिनमें 23 जनवरी को टोहाना के बिढ़ाई खेड़ा में पंचायत मंत्री देवेंद्र बबली की प्रगति रैली में सीएम को काले झंडे दिखाए जाएँगे। 16 जनवरी से प्रदेश भर के बीडीपीओ कार्यालयों पर ताला जड़ा गया है और 22 जिलों से 22 सदस्यीय कमेटी का गठन किया जाएगा, जो इस कमेटी का मार्गदर्शन करने का काम करेगी। उन्होंने कहा कि पंचायत मंत्री ने सरपंचों के खिलाफ चोर शब्द का प्रयोग किया है, वह निंदनीय है, जिसके लिए पंचायत मंत्री को सरपंचों से माफी मांगनी चाहिए।
बबैन ब्लॉक सरपंच एसोसिएशन ने आज बीडीओ ऑफिस की तालाबंदी की है। हम सभी अफसरों से भी कोऑपरेशन की उम्मीद करते हैं कि सभी सरपंचों का सहयोग करें और सरकार तक हमारा मैसेज पहुंचाएँ कि जब तक ई टेंडरिंग का कानून रद्द नहीं हो जाता, तब तक हम बीडीओ ऑफिस में काम नहीं चलने देंगे। धन्यवाद।
सभी सरपंचों ने अपने एसोसिएशन की तरफ से इकट्ठे होके जो ये सरकार ने ई टेंडरिंग का जो दो लाख तक के सरपंचों के कार्यकाल को बंद है उसके उसके उसमें विरोध में और जो राइट टू रिकॉल जैसे कानून अभी हम सरपंचों पर ला के थोप दिए हैं, उसके विरोध में हमने आज अपने बीडीओ ऑफिस का ताला लगाया है और ये अनिश्चित काल तक धरना चलेगा हमारा। जब तक हमारी मांगें पूरी नहीं की जाती, तब तक हमारा धरना अनिश्चित काल तक चलेगा। जैसा ही हमारा आदेश ऊपर से हमारे हरियाणा एसोसिएशन की तरफ से आएगा, तब तक ऐसे ही तालाबंदी इस बीडीपी ऑफिस की चलेगी।